नमस्कार, ULTIMATE LAW ASSOCIATE में आपका स्वागत है। यह जीएस का मिसलेनियस पोर्शन है। स्टार्ट करते हैं। डायनमो का क्या कार्य है? तो डायनमो का कार्य यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा का उत्पादन, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने का कार्य डायनमो करता है। तो डायनमो क्या करता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर देता है। गिरगिट की त्वचा में रंग बदलने का क्या कारण है? गिरगिट की त्वचा में मेलेनोफोर नामक असंख्य रंग द्रव्य कोशिकाओं की उपस्थिति होती है, जिसकी वजह से गिरगिट अपना रंग बदल सकता है। तो गिरगिट की त्वचा में रंग बदलने का कारण मेलेनोफोर नामक रंग द्रव्य कोशिकाओं की उपस्थिति। नेक्स्ट है, पिच ब्लेंडी से कौन सा रेडियो एक्टिव तत्व प्राप्त किया गया था? तो पिच ब्लेंडी से रेडियम नामक रेडियो एक्टिव तत्व प्राप्त किया गया था। तो पिच ब्लेंडी से कौन सा रेडियो एक्टिव तत्व प्राप्त किया गया था? तो रेडियम। नेक्स्ट चलते हैं। प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला कार्बनिक यौगिक कौन सा है? तो प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला कार्बनिक यौगिक सेल्यूलोज है। सेल्यूलोज ऐसा कार्बनिक यौगिक है जो प्रकृति में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, देख लीजिए। समुद्र के किनारे उगने वाले वृक्षों में वार्षिक वलय क्यों नहीं होते हैं? एनुअल रिंग क्यों नहीं होते हैं जो वृक्ष समुद्र के किनारे उगते हैं? तो समुद्र के किनारे उगने वाले वृक्षों में एनुअल रिंग इसलिए नहीं होते हैं क्योंकि वहाँ की जलवायु में स्पष्ट भिन्नता नहीं होती है। जहाँ की जलवायु में स्पष्ट भिन्नता नहीं होती है वहाँ उगने वाले वृक्षों में वार्षिक वलय नहीं पाए जाते हैं। एक आवश्यक सूचना है, हमारे टेलीग्राम ग्रुप में पेड Bihar PCSJ के लिए Paid group चल रहा है, जिसमें जीएस के पांच सेट आपको हिंदी और इंग्लिश मीडियम में प्रोवाइड कराए जाएंगे। हिंदी वालों को हिंदी में और इंग्लिश वालों को इंग्लिश में प्रोवाइड कराए जाएंगे। जो लोग भी इच्छुक हो वो हमारे टेलीग्राम ग्रुप के गाइडलाइन को फॉलो करके उसके मेंबर बन सकते हैं। आगे चलते हैं। वृद्धावस्था का अध्ययन विज्ञान किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो वृद्धावस्था का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो जेरोंटोलॉजी। ओल्डर एज की स्टडी किसके अंतर्गत की जाती है? तो जेरोंटोलॉजी में ओल्डर एज की स्टडी की जाती है। विज्ञान की वह शाखा कौन सी है? तो जेरोंटोलॉजी है, जिसमें ओल्डर एज की स्टडी की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। खट्टे फलों में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो खट्टे फलों में विटामिन सी पाया जाता है। एस्कॉर्बिक एसिड डायरेक्ट फॉर्म में होता है, नींबू संतरों में पाया जाता है।
ध्वनि की तीव्रता मापने वाले यंत्र क्या कहलाते हैं? तो ध्वनि की तीव्रता ऑडियोमीटर से मापी जाती है। तो ध्वनि की तीव्रता मापने वाला यंत्र ऑडियोमीटर। नेक्स्ट, दूध का खट्टा होना किसके द्वारा होता है? तो दूध का खट्टा होना जीवाणु के द्वारा होता है, बैक्टीरिया के द्वारा होता है। और दूध किसकी वजह से खट्टा हो जाता है? तो लैक्टोज की वजह से खट्टा हो जाता है। लैक्टिक एसिड होती है दूध में, तो इसलिए दूध खट्टा हो जाता है। लैक्टिक एसिड की वजह से दूध में खट्टापन आ जाता है। नेक्स्ट है, श्वेत प्रकाश के वर्ण क्रम में प्रिज्म द्वारा सर्वाधिक विचलन होने वाला कौन सा रंग है? तो वो है बैगनी कलर, वायलेट कलर है जो सर्वाधिक डेविएशन देता है स्पेक्ट्रम में। जब हम लाइट को स्पेक्ट्रम से निकालते हैं तो सबसे अधिक डेविएशन वायलेट बैगनी कलर का होता है। और सबसे कम डेविएशन किसका होता है? रेड कलर का होता है। नेक्स्ट, रेफ्रिजरेटर में प्रशीतक के रूप में क्या इस्तेमाल किया जाता है? तो फ्रियोन। फ्रियोन को रेफ्रिजरेटर में प्रशीतक के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रियोन ऐसा होता है जो रेफ्रिजरेटर में प्रशीतक के कार्य करता है। दूध से दही बनाने में कौन सा बैक्टीरिया सहायक होता है? तो दूध से दही बनाने में लैक्टोबैसिलस नामक बैक्टीरिया सहायक होता है। लैक्टोबैसिलस नामक बैक्टीरिया दूध से दही बनाने में सहायक होता है। किस अंग के कार्य न करने पे डायलिसिस किया जाता है? तो किडनी के काम न करने पे डायलिसिस किया जाता है, जिसे हिंदी में वृक्क कहते हैं। वृक्क या किडनी के काम न करने पे डायलिसिस किया जाता है। मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग क्या होता है? तो प्रमस्तिष्क। प्रमस्तिष्क सेरेब्रम मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है। राइफल चलाने पर लगने वाला झटका किसके संरक्षण का उदाहरण है? तो वह रेखीय संवेग के संरक्षण का उदाहरण है। राइफल चलाने पर लगने वाला झटका रेखीय संवेग के संरक्षण का उदाहरण है। कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट देखते हैं, प्रयोगशाला में सर्वप्रथम जीन का संश्लेषण करने वाले वैज्ञानिक कौन है? तो हैं हरगोविंद खुराना। हरगोविंद खुराना प्रथम ऐसे वैज्ञानिक है जिन्होंने प्रयोगशाला में जीन का संश्लेषण किया। चंद्रमा पर वायुमंडल न होने का क्या कारण है? तो चंद्रमा पर वायुमंडल न होने का कारण यह है कि वहां पे गैस ही अवेलेबल नहीं है। वहां सभी गैसों का वर्ग माध्य मूल वेग, रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी जिसे कहते हैं, उसके एस्केप वेलोसिटी से अधिक है, पलायन वेग से अधिक है।
और जब कहीं के पलायन वेग से अधिक किसी भी वस्तु की वेग होती है तो वस्तु क्या करती है, वहां से पलायित हो जाती है, एस्केप कर जाती है। जैसे यहाँ से जब हमारे यहाँ से रॉकेट जाते हैं स्पेस में तो एस्केप वेलोसिटी से ही एस्केप करते हैं। तो एक वेलो, एस्केप वेलोसिटी होती है हर एक ग्रह या जो कुछ भी कह लीजिए उपग्रह की, और उसके ऊपर जाने के लिए। तो चंद्रमा पर वायुमंडल न होने का कारण यह है कि वहाँ पे गैस ही नहीं पाई जाती है। क्यों नहीं पाई जाती? क्योंकि गैसों का root mean square velocity escape velocity से ज़्यादा होता है। तो गैसों का रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी चंद्रमा के एस्केप वेलोसिटी से ज़्यादा है, अतः चंद्रमा में वायुमंडल नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट, किस एक कोशिकीय शैवाल का उपयोग अंतरिक्ष में खाद्य की समुचित पूर्ति के लिए किया जाता है? तो क्लोरेला। क्लोरेला एक ऐसा कोशिकीय शैवाल है जिसका यूज अंतरिक्ष में खाद्य की समुचित पूर्ति के लिए किया जाता है। प्राकृतिक रबड़ किसका बहुलक है? तो आइसोप्रीन का बहुलक है। प्राकृतिक रबड़ किसका बहुलक है? आइसोप्रीन का बहुलक है। द्रव्य की चौथी अवस्था क्या कहलाती है? तो प्लाज्मा स्टेट द्रव्य की चौथी अवस्था कहलाती है। प्रत्यावर्ती धारा की माप किस यंत्र के द्वारा की जाती है? तो हॉट वायर एमीटर से की जाती है। प्रत्यावर्ती धारा की माप हॉट वायर एमीटर से की जाती है। प्रकाश तरंगों के किस गुण से उनके अनुप्रस्थ होने का प्रमाण मिलता है? तो उनके पोलराइजेशन से, ध्रुवण से। तो प्रकाश तरंगों के ध्रुवण से उनके अनुप्रस्थ होने का प्रमाण मिलता है। नेक्स्ट है, एक वृत्ताकार वलय का गुरुत्व केंद्र कहाँ होता है? तो वृत्ताकार वलय का गुरुत्व केंद्र वलय के वलय वृत्त के केंद्र पे होता है। तो वृत्ताकार वलय का गुरुत्व केंद्र कहाँ पे होता है? तो उसके केंद्र में होता है, सेंटर में होता है। एक क्वेश्चन और पूछता है कि जब घुमावदार मोड़ आता है तो चालक अपने वाहन को अक्ष की तरफ झुका देता है, या रोडें अक्ष की तरफ झुकी होती है घुमावदार मोड़ पे, तो वो किस लिए झुकी होती है? क्योंकि उसका गुरुत्व केंद्र कहाँ पे होता है? सेंटर में होता है, इसलिए झुका दी जाती है जिससे सेंट्रीपिटल फोर्स लगे। ठीक है, नेक्स्ट है, ग्रह गति का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो ग्रह गति के सिद्धांत को केपलर ने प्रतिपादित किया था। तो केपलर ने ग्रह गति के सिद्धांत को, प्लेनेटरी मोशन के प्रिंसिपल को प्रतिपादित किया था। हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? तो हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर आधारित है। न्यूक्लियर फ्यूजन के सिद्धांत पर हाइड्रोजन बम आधारित है। दो तरह के बम होते हैं, कहा जाता है कि एक हाइड्रोजन बम होता है, एक परमाणु बम होता है। तो हाइड्रोजन बम न्यूक्लियर संलयन के सिद्धांत पर काम करता है और परमाणु बम न्यूक्लियर विखंडन के सिद्धांत पर काम करता है। ये कंफ्यूज मत होइएगा। तो हाइड्रोजन बम न्यूक्लियर संलयन के सिद्धांत पर काम करता है, न्यूक्लियर फ्यूजन के सिद्धांत पे।
और जो सूर्य से हमें प्रकाश मिलता है वहाँ पे भी यही हाइड्रोजन बम वाली ही प्रक्रिया होती है। वहाँ पे भी नाभिकीय संलयन होता है, दो हाइड्रोजन मिलके हीलियम बनाते हैं और उससे बहुत सारी एनर्जी निकलती है। उसी तरह वहाँ बहुत सारे हाइड्रोजन, एक एक हाइड्रोजन मिलके हीलियम बनाते हैं, जिसकी वजह से सूर्य का प्रकाश मिलता है उसी एनर्जी से। तो सूर्य भी न्यूक्लियर फ्यूजन पे ही बेस्ड है, सूर्य से जो प्रकाश मिलता है, और हाइड्रोजन बम भी न्यूक्लियर फ्यूजन पे बेस्ड है। और परमाणु बम किस पे है? तो न्यूक्लियर एक्सप्लोशन पे, नाभिकीय विखंडन पे बेस्ड है। उसमें तीन न्यूट्रॉन निकलते हैं, फिर तीन निकलते हैं, वो तीन को तोड़ते हैं, ऐसा होता है। नेक्स्ट, प्रोटॉन की खोज किसने की थी? तो रदरफोर्ड ने प्रोटॉन की खोज की थी। प्रोटॉन की खोज किसने की थी? रदरफोर्ड ने की थी। कौन सा पदार्थ पृथ्वी पर तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है? तो पानी एक ऐसा पदार्थ है जो तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है। हीरे के संबंध में कैरेट क्या होता है? तो हीरे के भार का मात्रक कैरेट कहलाता है। Unit of weight of diamond carat कहलाता है। हीरे के संबंध में हीरे के भार का मात्रक कैरेट कहलाता है। नेक्स्ट देखते हैं, गैल्वेनीकृत लोहे पर किसका लेप होता है? तो जिंक का लेप होता है। जो लोहा होता है, लोहे पे मोर्चा न लगे या फिर वो ऑक्साइड न बनाए, उसका क्षरण न हो, तो उसके लिए उस पर जिंक की लेप लगा देते हैं। भारत में 28 फरवरी को विज्ञान दिवस किस उपलक्ष्य में मनाया जाता है? तो डॉक्टर सी वी रमन द्वारा रमन प्रभाव की खोज के लिए इस दिन को विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो यहाँ से तीन क्वेश्चन प्रिपेयर कर लीजिएगा कि विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो 28 फरवरी को मनाया जाता है। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 28 फरवरी को मनाया जाता है। किस लिए मनाया जाता है? सी वी रमन के खोज के लिए डॉक्टर सी वी रमन द्वारा। और सी वी रमन की खोज किसने की थी? तो डॉक्टर सी वी रमन ने की थी और इन्हीं के नाम पे इसे रमन इफेक्ट नाम दे दिया गया। 7 नवंबर 1988 को भारत के किस महान वैज्ञानिक का जन्म हुआ था? तो डॉक्टर सी वी रमन का जन्म हुआ था। 7 नवंबर 1988 को डॉक्टर सी वी रमन का जन्म हुआ था। नेक्स्ट है, आयोडीन युक्त नमक का प्रयोग किस बीमारी की रोकथाम के लिए किया जाता है? तो गलगंड, ग्लूटर नामक एक बीमारी होती है जिसे घोघा भी कहते हैं या घींगा घोघा जो भी कहते हो वो कहते हैं, वो पाया जाता है, वो हमारे थ्रोट में होता है, गलों में। तो, तो उस बीमारी से बचने का उपाय आयोडीन युक्त नमक है, जो पहाड़ी इलाकों में ज़्यादातर होता है। नेक्स्ट है, विद्युत मोटर का क्या कार्य है? तो विद्युत मोटर क्या करती है? यांत्रिक ऊर्जा को रूपांतरित कर देती है। विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरित कर देती है। तो विद्युत ऊर्जा से यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरण विद्युत मोटर के द्वारा किया जाता है।
हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्या कहलाती है? तो वह क्वांटासोम कहलाती है। तो हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्वांटासोम कहलाती है। यह वीडियो आपको कैसा लगा यह जरूर बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के Paid ग्रुप में ऐड होना चाहते हैं, Paid ग्रुप के मेंबर बनना चाहते हैं, तो आप टेलीग्राम में दिए गए इंस्ट्रक्शन को फॉलो करके मेंबर बन सकते हैं। इस वीडियो की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। धन्यवाद।